दोस्तो नमश्कार आदाब सच्रियकाल नियोज क्लिक के इस खास का रिक्रम चुनाओ नतीजों के विश्लेशन में आपका स्वागत है पांच राजियों के चुनाओ के जो भी नतीजे आए हैं वो आपने सबने देख लिया है पढ़ लिया है लेकिन हम आज इस बात पर आप चर्चा करने जा रहे हैं कि इसका संदेश क्या है इसके राजियों के लिए और पूरे देश के लिए इसका क्या अर्थ है दोस्तों हम सब जानते हैं कि बंगाल की जो लड़ाई थी बहुत बड़ी लड़ाई थी इसमें कोई दोराय नहीं और उसमें प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी ग्रे मंतरी अमिश शाह सब ने दाव लगा दिया था ऐसा लगता था कि वही लोग चुनाव में सब कुछ हैं सर्वे सर्वा हैं अपनी पार्टी की तरफ से दोसों से ज़्यादा सीट जीतने का दावा वो कर रहे थे लेकिन वो तीन जो जो अंक हैं उसमें भी उनकी सीटे नहीं आई वो दहाई में सिमट गए और ममता बनर जी की पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ फिर सरकार बना रही है तो इस जीत का बड़ा एक संदेश है राज्जी के लिए और देश के लिए भी दूसरी जो बड़ी जीत है वो तमिल्नाड की है अगर देखा जाये तो जहां पर दियम के दस वर्सों के बाद फिर सत्ता में वापसा रही है में के स्टालिन की अगवाई में और अन्ना द्रमुक जो पार्टी अपने बल पर नहीं बलकि भारती जनता पार्टी के रिमोट से तमिल्नाड में सरकार चला रही थी हमें नहीं भूलना चाहिए कि तमिलाड में कहने को अन्ना द्रमुक की सरकार जरूरती लेकिन उसके पीछे जो रिमोट था वो भारती जनता पार्टी का था और ये महत संजोग नहीं है कि दोनों ने एलाइंस बना कर चुनाओ लड़ा और वो बुरी तरह हार गई कि तमिलाड की जनता ने अन्ना द्रमुक को इसलिए भी दंडित किया कि वो भारती जनता पार्टी के साथ क्यों मिली उसने रिमोट क्यों मंजूर किया बीजेपी का एक हिंदुत्वा पार्टी का और तीसरी बात जो केरल की है जो बड़ी जीत है हिस्टॉरिकल आयतिहासिक जीत है कि नो सिर्फ पिनरई विजेयन की अगवाई में लेफ्ट डेमोक्राटिक फ्रंट ने शांदार चुनाओ जीता सीटें बढ़ाई बलकि एक किर्तिमान भिस्थापित हुआ 1977 के बाद ये पहला मौका है जब केरल में कोई सरकार लगातार चुनाओ जीत कर वापस आ रही है सत्ता में तो ये चमतकारी चुनाओ है अगर केरल के हिसाब से देखें तो असम का जहां तक प्रशन है बहुत संचेप में मैं सभी राजियों पर आऊंगा और इसके बाद मैं इसका संदेश क्या है वो मैं आपके सामने अपनी राय जाहिर करूँगा असम में भारती जनता पार्टी ने चुनाओ जीत लिया उसकी सरकार फिर दुबारा आ रही है लेकिन हारने वाली जो पार्टी है कॉंग्रिस वो चुनाओ क्यों हारी इसको लेकर बहुत सारे असम में और असम के बाहर विवाद हैं लेकिन जो सबसे बड़ी प्रमुक बात कही जा रही है वो थी वो है कि AIDUF के साथ जो उन्होंने एलाइंस किया वो उनको फायदा पहुँचाने के बजाए नुकसान पहुचा दिया और जो हिंदुत्वा पार्टी है भारती जंता पार्टी उसने इसको कमोनलाइज किया बहुत जवर्दस ठंक से कमोनल प्लराइजिशन किया और असम में उसका अवश्य प्रभाव पड़ा जिसकी वज़ा से कॉंग्रेस की सिटें अपर असम से लेकर और कई जगा भी कम हो चार राजियों का और हम जानते हैं कि पुडूचेरी एक चोटा राजिय है और वहां क्या-क्या हुआ हाल के दिनों में सरकार को फिर से बीजे पी की वहां बनानी के लिए हम सब जानते हैं तो वह एक अलग कहानी है और उसका उतना मैं समझता हूं कि बड़े राजियों मे शमार भी नहीं हो सकता तो ये चार राज्य की जो काहनी है उसके बाद हम आते हैं अब मुख बात जो आज की हमारी है कि इसका राज्य नितिक शंदेश क्या है दोस्तों मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ राज्य के लिए संदेश नहीं देते हैं ये चुनाव इनके नतीजे बल की भावना को भारत की भारती जनता के बीच जो कुछ चल रहा है और वो भी एक ऐसी महावारी के दर्मियान जो अभूत पूर्व है इसको लेकर मैं समझता हूँ कि ये जो जनादेश आया है वो काफी कुछ कनवे करता है और वो जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि जो केंद्र में सत्ता धारी इस समय गठवंधन या पार्टी है गठवंधन कहने को है नामात्र को है तो पूरी एक पार्टी जिसकी रिजीम है जिसके सत्ता है भारती जनता पार्टी और उसके जो सबसे बड़ी नेता नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री है अगर इस चुनाव का कोई बड़ा संदेश है तो वो ये है कि नरेंद्र मोदी की अगवाई में जो भारती जनतापाटी हिंदुत्वा जोगट बंदन है और कार्पुरेट का जिसको प्रचंड समर्थन है इस देश के उसको अगर शिकस्त देनी है उसको अगर अपदस्त करना है अगले अगली तो एक बहुत ही ब्यवस्थित किस्म की बहुत ही शक्तिकसाली किस्म की और बहुत सुसंगत किस्म की मोर्चे बंदी चाहिए और ये जो मोर्चेबंदी है सिर्फ किसी एक चहरे के नाम पर नहीं सिर्फ किसी एक व्यक्ति के नाम पर नहीं किसी एक पार्टी के नाम पर नहीं बलकि साजा कारिक्रम बिलकुल well defined सुनिश्चित एक ढंग से रख कर बात हो और सुनिश्चित करें कि किस कारिक्रम पर मोर्चा चुनाव लड़ेगा और उसका नित्रित्व किस तरह का होगा यानि साजा कारिक्रम और साजा नित्रित्व ध्यान दीजिए साजा नित्रित्व साजा कारिक्रम जब तक इसको इवाल नहीं किया जाता तब तक जो सत्ता में बड़ा जो एलाइंस है दिखाई देता है केवल आपको एक पार्टी का चेहरा दो तिन नेताओं का चेहरा लेकिन मैं समझता हूँ कि केंदर की जो मवजूदा सत्ता है उसके पीछे एक बड़ा एलाइंस है और उसमें इंडियन जो भारत का जो कार्परेट है उसको प्रचंड सबर्तन है तो ऐसी स्थिती में जो एक जिसको आप समझते हैं कि केवल एक पार्टी एक विचारधारा है केवल उसके पीछे एक हिंदुत्वा राज कायम करने की का एक एजंडा केवल है ऐसा नहीं है सिर्फ यही नहीं आई यह तो हई है लेकिन एक पूरे देश की सारी पब्लिक सेक्टर को सारे देश के एसेट्स को और इस महामारी में इसको आम जनता भी समझ पा रही है आक्स का है वह भी इस एलाइंस का एक बड़ा फैक्टर है वो एक बहुत महत्यपूर्ण आनुशंगिक अंग है तो कार्पूरेट और हिंदुत्वा दोनों का एक बहुत मिला जुला यह एक साशक्त मोर्चा है और इसको जनता के जो जनता जो समाज जो सूबे जो प्रदेश चा है वो भी अपने धंग से काम करे मैं समझता हूं कि इस धंग की अगर मोर्चे बंदी नहीं होती है इस तरह के साजा कारिक्रम पर अगर नहीं होती है तो सिर्फ एक नेता के चेहरे पर एक प्रदेश के चेहरे पर यह आप राजनीत नहीं कर पाएंगे इसलिए बड़ा इस देश के जब से चुनाव का जनादेश आया है राजियों का तब से खास कर जो अंग्रेजी के बहुत बड़े-बड़े कमेंटेटर हैं अकपारों और टेलिविजन के वो लगातार इस बात को कह रहे हैं कि साब ये जो जीत है वो दरसल केरल की जीत है वो विचारधारा की जीत नहीं है गौवर्नेंस की जीत है क्योंकि पिन्रे विजियन ने बहुत वेल मैनेजड धंग से एक बहुत ब्यवस्थित धंग से चीजों को वहां चलाया है तो ये पिन्रे विजियन की जो विचारधारा है उसकी नहीं जीत है बलकि बलकि उनकी गौवर्नेंस की जीत ह ऐसी बातें कल से और आज के बीच में हमने बहुत सुनी है लेकिन दोस्तों दुनिया में कोई भी देश हो, कोई भी समाज हो अगर governance का कोई model सामने आता है तो वो विचारधारा के बगैर नहीं होता अगर आपके पास कोई विचारधारा है तो उसके मुतलिक ही, उसी की रोशनी में आप governance का model खोजते है और ये केवल भारत की कहानी नहीं है, केवल केरल की कहानी नहीं है पूरे दुनिया के इतिहास में आप देख लीजिए तो इसलिए ये कहना की ideology नहीं, governance केवल है governance और ideology दोनों एक दूसरे से जोड़ी चीजे है पिन्रही विजियन ने अगर COVID-19 के इस दौर में और इसके पहले नीपा के दौर में भी अगर उन्होंने महामारी से लड़ने, वाइरस से लड़ने का एक 75 किस्म का model पेश किया पूरे देश के सामने, उनकी जो health minister है, उनका भी नाम काफी हुआ, आज वो बहुत pretend बहुमत से चुनाव जीती है तो ये जो कारण रहा वो उनकी वैचारिकता है, क्योंकि उसी वैचारिकता से केरल ने भूमि सुधार लागू किया उन्होंने एक जन कल्यानकारी, एक राज्य को कैसे evolve किया जाता है, उसका विस्तार कैसे किया जाता है, वो ही दिखाया है इस चुनाव में और इसके पहले समाज में और यही नहीं सबरी मला को लेकर जिस तरह से पूरा हिंदुत्वा का एक आक्रमन, हिंदुत्वा का मतलब जब मैं कहता हूँ तो यह कोई धरम नहीं है, एक political ideology है और वो political ideology RSS, VHP और भारती जनतापाटी की है, उसने जिस तरह से हमला करनी की कोशिश की, उन्होंने पैसे क दम पर, धन के बल पर, और communal एक पूरी की पूरी polarization के बल पर, सबरी मला को जिस तरह से उस issue को, सुप्रिम कोट के आदेश के बहुजोद, जिस तरह से वहाँ पर, उसके आधार पर चीजों को बदलने की कोशिश की थी, वहाँ की दशा और दिशा को केरल की, केरल की अवाम उसको पूरी तरह खारिज कर दिया है, और खारिज इस तरह किया है कि पिछले चुनाव में एक सीट मिल गई थी, इस बार पिन्रई विजियर ने कहा था कि गोल, शुन्य हो जाएगा, और वो शुन्य हो गई, इतना सारा वहाँ पर कुछक्र रचने के बावजोद, उसको शुन्य सीट मिली, तमिलनाड में अगर यूं कहा जाए कि सामाजिक न्याय की जो पेरियार अन्ना दुराई की पूरी की पूरी विचारधारा है, अगर उसकी वापसी हुई है, उसको प्रशंड बहुमत मिला है, तो निश्चित रूप से केरल में लेफ्ट को, लेफ्ट फ्रंट की वैचारिक जीत को एकसेप्ट करना पड़ेगा, अब कोई हमसे यह सवाल कर सकता है, फिर बंगाल में लेफ्ट क्यों नहीं जीता, क्यों क्योंकि बंगाल में लेफ्ट जो है, वो पूरी की पूरी बैटिल का बंगाल की उस लड़ा, उस उस कॉन्टेक्ट से बा था जो चुनाव से एंड पाले, वो अपने को सोचली पूलिटिकली रिलिवेंट नहीं साबित कर सका, और यही कारण है कि बंगाल में पूरी की पूरी लड़ाई थ्रिनिमल कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच चली गई, इसको सोचना पड़ेगा कि इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं, वैसे ही कारण आपके असम में हैं, कि असम में कॉंग्रेस ने अलाइंस बनाया, लेकिन वो सोचली पूलिटिकली उसको रिलिवेंट नहीं बना सका, तो इसलिए दोस्तों मैं समझता हूँ कि इस चुनाव का जो जनादेश है, उसके बहुत महत्पुन संकेत है हैं, बहुत महत्पुन संदेश हैं, कि भारत में कार्पुरेट हिंदुत्वा गठ बंधन जो है, उसकी जो वैचारी की है, निजी करण आधारित जो पूरी की पूरी अर्थ नीती है, और जो सामप्रदाइकता और धृविक करण आधारित जो राजनीती है, उसको का माडल है, जो राजनीती का माडल है, इनकी मोर्चे बंधी से ही संभव है, इसलिए मैं कहता हूँ कि कोई एक चेहरा नहीं, चेहरे से ज्यादा महत्पुन एजेंडा है, और एजेंडे के साथ मोर्चे बंधी जरूरी है, वही मैं समझता हूँ कि इस चुनाव के जो नती कि केरल की जीत और तमिल्णाट की जीत और बंगाल की जीत को अलग-अलग करके नहीं दिखा जाना चाहिए इस महामारी में जिस तरह से सत्ता जो केंद्र की है जिस तरह से विफल रही है क्योंकि उसकी राजनी उसको इसी नियती की तरफ ठक Natal रही थी उसको परवा नहीं है अपने लोगों की उसको केवल अपने प्रचार अपने विस्तार और नीजी करन से फुरसत नहीं है तो इन्ही कारणों से जनता ने बुरी तरह उसको खारिश किया है जरूरत इस बात की है कि इस बात को समझा जाए लोग समझें खासकर उत्तर भारत के लोग हिंदी भारशी छेत्रों के लोग तो दोस्तों आज बस इतना ही नमशकार आदाब सथ्रियकाल